सभी प्यारे साथियों को नमस्कार, गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून नहीं बच्चे, गुड इवनिंग। मैं आपका दोस्त अंकित चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Rojgar with Ankit पे। आशा करता हूं कि आप सभी बेहतरीन जबरदस्त जिंदाबाद होंगे। आपने प्रैक्टिस सेट किया होगा, प्रैक्टिस सेट में मैंने आपको बताया कि भैया पंचवर्षीय योजनाओं से ऐसा तो नहीं है कि हर शिफ्ट में क्वेश्चन आ रहा है, लेकिन हाँ हर दिन एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। आपकी कौन सी शिफ्ट है और बेटा क्वेश्चन पूछ ले, इसका कोई भरोसा नहीं। तो मैंने सोचा इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो इसका एक बार आपको रिवीजन करा दिया जाए। तो सभी प्यारे दोस्त जुड़ेंगे क्लास के साथ और आज हम पंचवर्षीय योजनाओं को पढ़ रहे होंगे। और कल शाम आठ बजे एक क्लास और है बच्चे, जिसमें मैं आपको जनगणना, जहां से ये यहां से भी हर रोज एक क्वेश्चन बन रहा है जनगणना से, जनगणना और जीडीपी दो टॉपिकों का रिवीजन कल मैं आपको कराने वाला हूं। तो सभी प्यारे साथी क्लास से जुड़ेंगे एक बार जल्दी से, और एक बार भाई लाइक शेयर जो भी कर सकते हो कर दीजिए। तो आज हम पंचवर्षीय योजनाओं का काम तमाम करने वाले हैं, पूरा रिवीजन होगा, ठीक है ना। बहुत बड़ी क्लास नहीं होगी, आ, मतलब एक घंटे से कम में ही सारी योजनाओं को मैं खत्म करूंगा और बहुत आसान क्वेश्चन बना है। अगर मैं बात करूं यहां आपसे बच्चे, सीधा सा प्रश्न बन रहा है, पहली पंचवर्षीय योजना कब स्टार्ट हुई? एक क्वेश्चन तो आपसे यही पूछा गया है आज का क्वेश्चन, ठीक है ना। तो उन्नीस सौ इक्यावन में स्टार्ट हुई थी, ये बात आप सभी जानते हैं। तो सरकार क्या चाहती है? सरकार चाहती है कि विकास हो। विकास का मतलब डेवलपमेंट हो देश के अंदर। और बेटा डेवलपमेंट अगर करना है तो योजना बना के डेवलपमेंट करना है। योजना मतलब पांच साल की योजना बनाएगी सरकार। हालांकि अब योजनाएं बननी बंद हो गई हैं। वर्ल्ड में, विश्व में सबसे पहले जो आर्थिक नियोजन है, जैसे इकोनॉमिक प्लानिंग कहते हैं, योजना बनाने को ही बेटा इकोनॉमिक प्लानिंग कहा जाता है। तो आर्थिक नियोजन की शुरुआत सबसे पहले यूएसएसआर ने की थी। यूएसएसआर मतलब रशिया ने, रूस ने सबसे पहले आर्थिक नियोजन को स्टार्ट किया, वहां योजना बनानी स्टार्ट की और वहां के लीडर थे एक जोसेफ स्टालिन, उनके द्वारा नाइनटीन ट्वेंटी एट में यह प्रारंभ किया गया, ठीक है ना। तो सारी चीजें एक बार मेरे साथ रिवीजन करते हुए चलेंगे, फटाफट फटाफट से जो भी इंपॉर्टेंट चीजें होंगी मैं बताता चलूंगा। तो पंचवर्षीय योजनाएं, जिन्हें हम फाइव ईयर प्लान भी कहते हैं, इन्हें आर्थिक नियोजन के नाम से भी जानते हैं, यानी कि देश के विकास के लिए योजना बनाना ही आर्थिक नियोजन है। तो सभी बच्चे एक बार जुड़े। ये कह रहे हैं भैया आर्थिक नियोजन को प्रारंभ किसने किया? यू ये यूएसएसआर मतलब रूस, जिसे आप कहते हो सोवियत संघ, पूर्व सोवियत संघ, ठीक है ना भाई। तो रूस ने स्टार्ट किया था योजना बनाना, वहां के लीडर थे, एक नेता थे जोसेफ स्टालिन, इनके द्वारा स्टार्ट किया गया था पंचवर्षीय योजनाओं को, ठीक है ना। ये कह रहे भारत ने आर्थिक नियोजन, हमने योजनाओं को कहां से लिया है बेटा? रूस के संविधान से, रूस से अडॉप्ट किया है। तो प्यारे बच्चे, भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की अवधारणा को कहां से अडॉप्ट किया गया? रूस के संविधान से लिया गया है, ठीक है ना भाई।
इसे भारतीय संविधान की जो आर्थिक नियोजन है या पंचवर्षीय योजना है, इन्हें किस सूची में रखा गया है? समवर्ती सूची के अंदर रखा गया है। राज्य सूची, केंद्र सूची, समवर्ती सूची आपने पढ़ी होगी बच्चे, तो बात ध्यान से समझ लो, समवर्ती सूची के अंदर इन्हें शामिल किया गया है, ठीक है ना। ये पीडीएफ मैं डलवा दूंगा वहीं पंचवर्षीय योजनाओं की, आप निश्चिंत रहिएगा, ठीक है ना, तो बिल्कुल परेशान मत हो। तो पंचवर्षीय योजनाओं की अवधारणा कहां से आई? रूस से। रूस से मैं सबसे पहले किस देश ने विश्व में सबसे पहले पंचवर्षीय योजनाओं को अडॉप्ट किया? तो यूएसएसआर ने, रशिया ने, ठीक है ना भाई। किस सूची में रखा गया है? समवर्ती सूची के अंदर आती है। अगर मैं बात करूं यहां बच्चे आपसे, प्लानिंग कमीशन बना, भैया योजना बनाएंगे, देश का विकास करेंगे, देश के विकास के लिए एक ऐसी संस्था हो जो योजना बनाए। तो योजना बनाने का प्यारे बच्चे काम किसको दिया गया? तो योजना बनाने के लिए प्लानिंग कमीशन, योजना आयोग की स्थापना की गई। बहुत पूछा जाता है सीधा सीधा सा, ठीक है ना भाई, मैं बताता रहूंगा साथ के साथ, आप परेशान मत होइएगा। तो प्लानिंग कमीशन कब स्टैब्लिश हुआ, बहुत पूछा जाता है, 15 मार्च 1950 में। इसका उद्देश्य क्या था? प्लान करना, योजना बनाना, फाइव ईयर प्लान बनाना, ठीक है ना भाई। तो पंचवर्षीय योजनाओं का उद्देश्य क्या था? योजना बनाने का, ठीक है ना भाई। 15 मार्च 1950 में इसे स्थापित किया गया। पीडीएफ कहां मिलेगी बेटा? Rojgar with Ankit एप्लीकेशन में फ्री पीडीएफ का फोल्डर है ना, गागर में सागर वाला, वहीं नीचे डलवा दूंगा, वहीं उसी के पास, ठीक है ना भाई। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है, प्रधानमंत्री। पहले अध्यक्ष कौन थे योजना आयोग के? जवाहरलाल नेहरू। अंतिम अध्यक्ष कौन थे? नरेंद्र मोदी जी। इन्होंने कह दिया टाटा बाय बाय योजना आयोग, अब लाएंगे हम नीति आयोग। बात समझ में आ रहा है? तो ध्यान रखिएगा। पहले उपाध्यक्ष कौन थे योजना आयोग के? गुलजारी लाल नंदा थे बेटा, बहुत पूछा जाता है। अंतिम उपाध्यक्ष कौन है? मोंटेक सिंह अहलूवालिया, मोंटेक सिंह अहलूवालिया, ध्यान से समझना है, ठीक है ना भाई। क्या क्लास में कोई दिक्कत आ रही है? एक बार देखिएगा, ठीक है बच्चे। तो बात समझ में आ रही है ना। यह एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, गैर संवैधानिक निकाय है, यानी कि संविधान में इसकी चर्चा नहीं की गई है। बात समझ में आ रहा है ना। तो चीजों को समझते जाएं। 15 मार्च 1950 में प्लानिंग कमीशन आया, इसका उद्देश्य था फाइव ईयर प्लान बनाना, पंचवर्षीय योजना बनाना। इसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे और बच्चे पहले अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे, अंतिम अध्यक्ष बेटा नरेंद्र मोदी जी थे, पहले उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा, अंतिम उपाध्यक्ष योजना आयोग के मोंटेक सिंह अहलूवालिया। बात समझ में आ रहा है ना। तो बच्चे यहां वाइस प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट बेटा नाम है, सारी चीजें समझ में आनी चाहिए आपके, ठीक है ना।
अब अगर मैं बात करूं प्यारे दोस्त, यहां आपसे नीति आयोग आया। नीति आयोग किसकी जगह आया? योजना आयोग की जगह। मोदी जी ने कहा योजना आयोग तो फालतू की चीज है, हम लेके आएंगे नीति आयोग, वास्तविक विकास करेगा नीति आयोग। तो नीति आयोग और योजना आयोग में अंतर इतना हुआ कि बच्चे योजना आयोग में राज्यों की भूमिका नहीं थी, लेकिन नीति आयोग के अंदर राज्यों के मुख्यमंत्रियों को भी शामिल किया गया। बात समझ में आ रहा है ना? राज्यों के मुख्यमंत्री को भी शामिल किया गया। तो भैया पूरा नाम पूछ लेता है नीति आयोग का, national institution for transforming India. NITI Aayog का पूरा नाम क्या है? National institution for transforming India, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान कहा जाता है। ठीक है ना भाई। मोदी जी ने क्या किया, 15 अगस्त 2014 को घोषणा कर दी लाल किले से कि हम भैया योजना आयोग को बदल के अब कर देंगे नीति आयोग। तो 15 अगस्त 2014 में पीएम नरेंद्र मोदी जी ने नीति आयोग की घोषणा की कि नीति आयोग बनाया जाएगा। तो एग्जाम में यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि योजना आयोग की जगह कौन से आयोग की स्थापना हुई है? नीति आयोग की स्थापना हुई है, ध्यान रखिएगा। ठीक है ना भाई। अगर मैं बात करूं नीति आयोग कब बना, 1 जनवरी 2015 में। तो नीति आयोग की स्थापना अगर आपसे पूछे, फुल फॉर्म आपसे पूछे, पता होनी चाहिए। नीति आयोग की स्थापना कब हुई? 1 जनवरी। ठीक है ना भाई, 1 जनवरी को हुई थी। और बच्चे यह भी एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, गैर संवैधानिक, संविधान में इसका उल्लेख नहीं है। ये एक एडवाइजरी बॉडी है, सलाह देती है सरकार को, जो सरकार योजना बनाती है उस पर सोच के देने का काम किसका है? इसी का है। ठीक है ना भाई। और मैं बात करूं बच्चे, यह सरकार के थिंक टैंक, थिंक का मतलब बेटा सोचना, सरकार को योजनाओं के बारे में सोच के देना, इसी का काम होता है, थिंक टैंक के रूप में काम करती है। बेटा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इसलिए ध्यान से समझ लो। एक छोटी क्लास है और पूरी पंचवर्षीय योजनाएं एक जगह मैं आपको लिए लेके आया हूं कि भैया इंपोर्टेंट चीजें क्या हैं, वो सारी चीजें समझ लो एक बार। मैं बात करूं प्यारे बच्चे, नीति आयोग की कुछ संरचना देख लेनी है एक बार। नीति आयोग का जो पदेन अध्यक्ष होता है, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन, वो होते हैं प्रधानमंत्री। और बेटा पहले और अंतिम सब कुछ नरेंद्र मोदी जी हैं। जब से नीति आयोग बना है तभी से पीएम नरेंद्र मोदी जी हैं, तो वही हैं। ठीक है ना भाई। नीति आयोग का एक उपाध्यक्ष होता है, वाइस चेयरमैन होता है बेटा। पहले चेयरमैन कौन थे? अरविंद पनगड़िया थे। इसके बाद दूसरे बने थे राजीव कुमार, और वर्तमान में कौन है? सुमन बेरी। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछे जाने की संभावना ज्यादा है, इंपॉर्टेंट है। तो भैया नीति आयोग के बारे में क्वेश्चन बनेगा, ये बात मेरी लिख के ले लो आप, और ये सारी चीजें पूछे जाने की पूरी संभावना है। सीईओ होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, जिसे बोलते हैं मुख्य कार्यकारी अधिकारी। तो भैया पहले नीति आयोग के पहले सीईओ कौन थे? सिंधु श्री खुल्लर। दूसरे कौन थे? अमिताभ कांत। और तीसरे कौन है अब वर्तमान में? परमेश्वरन अय्यर। ठीक है ना भाई, परमेश्वरन अय्यर, परमेश्वरन अय्यर।
बात क्लियर है? तो भैया वर्तमान सीईओ पूछे जा सकते हैं, पहले पूछे जा सकते हैं, तो ये ध्यान रखना है। ये एग्जाम में प्रश्न बेटा यहां से बनेगा, पक्का बनेगा, मेरी बात लिख लेना आप, आपकी शिफ्ट में आए या किसी और में आए वो अलग बात है, ठीक है ना भाई। बात क्लियर हो रही है? चलो भाई बहुत बढ़िया, यहां तक समझ में आ गया वर्तमान सीईओ कौन है, परमेश्वरन अय्यर हैं। अब आगे बात करूं मैं बच्चे एनडीसी, एनडीसी को बोलते हैं नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, राष्ट्रीय विकास परिषद, जो को पंचवर्षीय योजना बनाना योजना आयोग का काम था। योजना आयोग की जगह किसने ले ली? नीति आयोग ने। लेकिन जो योजना बनी है वो योजना ठीक बनी है नहीं बनी है, पूरे देश का विकास करेंगी नहीं करेंगी, यानी कि उन पंचवर्षीय योजनाओं को चेक करना और उन्हें अंतिम रूप से पास करने का काम किसका था? एनडीसी का काम था। एनडीसी को क्या बोलते हैं? यानी कि बच्चे नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी कहा जाता है। एनडीसी को स्थापित किया गया 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में। इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो प्रधानमंत्री जी होते हैं। इसका कार्य क्या होता है? योजना आयोग द्वारा तैयार योजनाओं को अंतिम अनुमोदन देना, लास्ट में पास करना, ठीक है ना भाई। तो ये बात आपको थोड़ी सी समझनी है, ठीक है ना भाई। तो बात समझ आ रहा है, योजना आयोग द्वारा तैयार योजनाओं को। अब कौन आ जाएगा? अब आ जाएगा भैया नीति आयोग। नीति आयोग द्वारा तैयार योजनाओं को पास करना, नीति आयोग द्वारा तैयार योजनाओं को यह पास करता है, ये बात ध्यान रखनी है। एनडीसी। आगे समझो, अब ये कह रहे पंचवर्षीय योजनाओं का इतिहास समझ लें। इतिहास क्या इतिहास रहा है देश के अंदर? नियोजन, नियोजन को बोलते हैं बेटा प्लानिंग, ठीक है ना, इकोनॉमिक प्लानिंग। हमारे देश में भी योजनाएं लागू होनी चाहिए, योजना बननी चाहिए, ऐसी बात पहली बार उन्नीस सौ चौंतीस में कही गई थी। किसके द्वारा? एम विश्वेश्वरैया के द्वारा। इनकी एक किताब थी the planned economy for India. तो भारत के लिए योजना बननी चाहिए, नियोजन होना चाहिए, ये बात सबसे पहले किसने कही? एम विश्वेश्वरैया द्वारा कही गई थी। बात समझ में आ रहा है ना बेटा, किसके द्वारा कही गई थी? एम विश्वेश्वरैया द्वारा की गई थी। इनकी किताब कौन सी थी? The planned economy for India, Bharat के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था इनकी किताब रही है एम विश्वेश्वरैया की, ठीक है ना भाई। इसके बाद मैं बात करूं, कांग्रेस का हरिपुरा अधिवेशन होता है उन्नीस सौ अड़तीस में, जिसके अध्यक्ष बने थे सुभाष चंद्र बोस। बेटा इस कांग्रेस के अधिवेशन, कांग्रेस के हर साल अधिवेशन होते थे आपको पता है, उनमें से ही एक अधिवेशन है हरिपुरा अधिवेशन। हरिपुरा अधिवेशन के अध्यक्ष कौन है? सुभाष चंद्र बोस। इसके अंदर क्या हुआ? राष्ट्रीय नियोजन समिति की स्थापना की गई, नेशनल प्लानिंग कमेटी बनाई गई, राष्ट्रीय नियोजन समिति। एग्जाम में पूछेगा राष्ट्रीय नियोजन समिति कब बनी थी? 1938 में। इसके अध्यक्ष कौन बने नियोजन समिति के? जवाहरलाल नेहरू। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू को बच्चे इस कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया, ठीक है ना। किसका? नेशनल प्लानिंग कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया जवाहरलाल नेहरू को, ठीक है ना।
अगर मैं बात करूं बॉम्बे प्लान, बॉम्बे प्लान क्या है? मुंबई के आठ उद्योगपतियों ने बच्चे योजनाओं से जुड़ा हुआ एक प्लान प्रस्तुत किया जिसे हम बॉम्बे प्लान कहते हैं। एग्जाम में सीधा सा प्रश्न पूछता है कि बॉम्बे प्लान कब आया? 1944 में। यह बॉम्बे प्लान किसने प्रस्तुत किया था? मुंबई के आठ उद्योगपतियों द्वारा इसे प्रस्तुत किया गया। और बच्चे अर्देशिर दलाल ये भी एक उद्योगपति थे उन आठ उद्योगपतियों में से जिन जो इसके अध्यक्ष थे बॉम्बे प्लान के। बात समझ में आ रहा है ना? तो मैं आपसे जो बता रहा हूं उन सभी चीजों को समझिएगा। देखो भाई बात मत करो बच्चे, बाल्टी चोर कौन है? बेटा बाल्टी चोर तुम्हारी बाल्टी चोरी हो जाएगी, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा फिर ऊपर को तारे देखोगे, तो इसलिए चीजों को पढ़ लो। आपके लिए ये मेहनत की जा रही है तो इसे बच्चे वैल्यूएबल समझो, इसकी कीमत समझो। समझ रहे हो ना मेरी बात? जहां से ज्यादा प्रश्न पूछ रहे हैं वहां से उन टॉपिक्स का रिवीजन हो रहा है, उन्हें पढ़ाया जा रहा है, तो बेटा उसे पढ़ो, नहीं तो बाल्टी चोरी होगी फिर तुम्हारी। आठ उद्योगपतियों ने प्रस्तुत किया था बॉम्बे प्लान। बॉम्बे प्लान कब आया? 1944 में, 1944 में। इसके बाद गांधीवादी योजना आई थी 1944 में, और गांधीवादी योजना को प्रस्तुत करने वाले थे श्रीमन नारायण। ठीक है ना भाई? तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा गांधीवादी योजना कब आई? 1944 में। प्रस्तुत किसने की? श्रीमन नारायण द्वारा। एक क्वेश्चन पूछता है बेटा आपसे, सर्वोदय योजना आई थी 1950 में, सर्वोदय योजना को प्रस्तुत करने वाले कौन थे? सर्वोदय योजना को प्रस्तुत किया था जयप्रकाश नारायण ने। बहुत पूछा जाता है, ठीक है ना भाई? चलो भाई बहुत अच्छे, जयप्रकाश नारायण सर्वोदय योजना लेके आए 1950 में। गांधीवादी योजना श्रीमन नारायण के द्वारा 1944 में आई। बॉम्बे प्लान भी 1944 में आया। आगे बात करूं बच्चे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहे हैं बच्चे कुल पंचवर्षीय योजना कितनी बनी है? 12 पंचवर्षीय योजना बनी है। 12वीं पंचवर्षीय योजना के बाद योजना बनानी बंद कर दी बीजेपी गवर्नमेंट ने, एनडीसी गवर्नमेंट ने, एनडीए गवर्नमेंट जिसे बोलते हैं। उन्होंने क्या किया, 15 साल की योजना लेके आएंगे, बीजेपी ने बात कही। तो बच्चे ये कह रहे हैं 12वीं पंचवर्षीय योजना के बाद एनडीए यानी कि बीजेपी सरकार ने पंचवर्षीय योजनाओं को बंद कर दिया। तो जो 12वीं पंचवर्षीय योजना है, 12वीं पंचवर्षीय योजना ये लास्ट पंचवर्षीय योजना है आपकी अंतिम, ठीक है ना भाई। और इन्होंने कहा बीजेपी यानी कि एनडीए सरकार ने कहा कि हम 15 साल का लॉन्ग टर्म लंबी योजना लेके आएंगे, 12 साल वाली तो खराब है, हम लेके आएंगे 15 साल वाली। बात समझ में आ रहा है ना? तो ये चीज ध्यान रखिएगा। अब क्या है, बारहवीं, बारहवीं लास्ट पंचवर्षीय योजना है। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी है, तो बारहवीं है। बारहवीं के बाद कोई सी नहीं बनी। और बारहवीं का कार्यकाल था कब से कब तक, 2012 से लेके और बेटा 17 तक। बात समझ में आ रहा है, ये बारहवीं पंचवर्षीय योजना का टाइम पीरियड था। आगे बात करूं पहली पंचवर्षीय योजना। पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल को स्टार्ट होती है और बेटा कब खत्म हो जाती है, 31 मार्च को, क्योंकि भारत का वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से लेके 31 मार्च तक होता है प्यारे बच्चे।
अगर मैं बात करूं यहां पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुई और उन्नीस सौ छप्पन तक चली, यानी कि बेटा पांच साल चलेगी हर योजना, इसीलिए ना फाइव ईयर प्लान कहते हैं। पहली पंचवर्षीय योजना का मॉडल क्या था, ये चीज जो इंपोर्टेंट लिख दूं बेटा वो इंपोर्टेंट है। हेरोड डोमर मॉडल, हेरोड डोमर ने मॉडल तैयार किया। उद्देश्य क्या था? कृषि और सिंचाई का विकास करना। पहली पंचवर्षीय योजना सफल योजना है क्योंकि जितना टारगेट किया गया उससे ज्यादा उसने अचीव किया, ठीक है ना भाई। मैं बात करूं इसमें क्या हुआ, सिंचाई परियोजनाएं बनाई गई, जैसे कि भाखड़ा नांगल बांध की स्थापना हुई, दामोदर घाटी परियोजना पश्चिम बंगाल की परियोजना है, हीराकुंड बांध बनाया गया। तो यानी कि सिंचाई का विकास होगा तभी तो कृषि का विकास होगा मेरे भाई, ठीक है ना भाई। ये कह रहा है पीएम नेहरू ने आधिक आधुनिक भारत के मंदिर कहा, किन्हें मंदिर कहा? इन बांधों को। जब बांधों का उद्घाटन कर रहे थे बच्चे जवाहरलाल नेहरू, तो इन्हें आधुनिक भारत के मंदिर कहा, क्योंकि बेटा इन्हीं से देश का विकास होगा, इन्हीं से कृषि का विकास होगा, ठीक है ना। सामुदायिक विकास कार्यक्रम जिसे कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम कहते हैं, सीडीपी के नाम से भी जानते हैं, community development programme. Community development programme कब प्रारंभ हुआ? दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में, और यह अमेरिका के सहयोग से शुरू किया गया था सामुदायिक विकास कार्यक्रम। हालांकि यह सफल नहीं रहा। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ? दो अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में, पहली पंचवर्षीय योजना के दौरान अमेरिका के सहयोग से। उन्नीस सौ पचपन में इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की स्थापना की गई। ये चेन्नई के अंदर है। कहां है? चेन्नई तमिलनाडु के अंदर है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री, ये बात भी ध्यान रखनी है, ठीक है ना भाई। कोच बनाती है कोच बेटा, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री नाइनटीन फिफ्टी फाइव। और यहीं पर एक चीज और ध्यान रखनी है कि बेटा पांच आईआईटी स्थापित किए गए थे, आईआईटी, पांच आईआईटी की स्थापना पहली पंचवर्षीय योजना में की गई। तो ये सारी चीजें फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के दौरान हुई हैं, पहली पंचवर्षीय योजना। तो इसका मॉडल इंपोर्टेंट है, कब स्टार्ट हुई? उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक, और बच्चे कृषि और सिंचाई के विकास से जुड़ी हुई है। फिर आती है दूसरी पंचवर्षीय योजना, ये बच्चे उन्नीस सौ छप्पन में स्टार्ट हुई और इकसठ तक चली, क्योंकि पांच साल चलनी है, पहली छप्पन में खत्म हो गई। इसका मॉडल दिया था प्रशांत चंद महालनोबिस ने, जिसे पीसी महालनोबिस कहा जाता है। प्रशांत चंद, पीसी का मतलब है प्रशांत चंद, मैंने आपको बता दिया है। उद्देश्य क्या था? उद्योगों का विकास करना और खनिजों का विकास करना। तो बेटा देखो, पहली पंचवर्षीय योजना में देश हमारा बड़ा गरीब था बेटा, गरीबी से बाहर आओगे निकल के, भुखमरी फैली हुई थी, तो रोटी पे काम करना है। तो पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि पर ध्यान दिया और दूसरी में हमने उद्योग और खनिज पर ध्यान दिया है, ठीक है ना। अगर मैं बात करूं विकास दर, तो इस पे ज्यादा ध्यान मत देना, ठीक है ना भाई। लोह इस्पात कारखाने स्थापित किए गए, आयरन स्टील प्लांट लगाए गए, जैसे कि भिलाई, भिलाई कहां है? छत्तीसगढ़ के अंदर। किसके सहयोग से लगा, यह क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। Bhilai, Durgapur, Rourkela iron steel plant किस पंचवर्षीय योजना में स्थापित हुए? दूसरी में। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में, राउरकेला उड़ीसा में है। तो बच्चे ये किस किस के सहयोग से बने हैं? तो भिलाई छत्तीसगढ़ में रूस के सहयोग से, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में ब्रिटेन के सहयोग से, राउरकेला उड़ीसा में जर्मनी के सहयोग से स्थापित हुआ। बात समझ में आ रहा है ना? आगे बात करूं बच्चे मैं आपसे, खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग की स्थापना की गई 1956 में। भारत ने दूसरी पंचवर्षीय योजना में ही मिश्रित अर्थव्यवस्था, हमारे देश की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिक्स्ड इकोनॉमी है, मिश्रित अर्थव्यवस्था है, जहां सरकार भी होती है, प्राइवेट सेक्टर भी होता है। किस पंचवर्षीय योजना में मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाया? दूसरी पंचवर्षीय योजना में। यही नाफेड की स्थापना हुई बेटा। नाफेड की स्थापना कब हुई थी? 2 अक्टूबर 1958 में, गांधी जी के बर्थडे पर। इसकी फुल फॉर्म होती है National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India. NAFED कब बना? ट्राईफेड अलग है, आगे आएगा, ये नाफेड है बेटा। नाफेड की स्थापना 2 अक्टूबर 1958 में हुई थी, 2 अक्टूबर 1958 में, ठीक है ना भाई। चलो जनगणना की बेटा कल आएगी क्लास, जनगणना और जीडीपी की कल रात 8 बजे क्लास आएगी। आगे बात करूं बच्चे, ये कह रहा है तीसरी पंचवर्षीय योजना, जब दूसरी खत्म होगी तो तीसरी आएगी। भैया पहली जाएगी तभी तो दूसरी आएगी, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। 1961 से स्टार्ट होती है 66 तक। इसका जो मॉडल दिया था वो सुखमय चक्रवर्ती, जितने मॉडल बताऊं वो इंपोर्टेंट हैं, सुखमय चक्रवर्ती और जॉन सैंडी, जॉन सैंडी के मॉडल पर आधारित थी। जॉन सैंडी का नाम भी ऐड कर लेना है, जॉन सैंडी और सुखमय चक्रवर्ती के मॉडल पर आधारित थी। इसमें ध्यान दिया गया कृषि और उद्योग, एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री, दोनों का डेवलपमेंट करना है, दोनों का विकास करना है बच्चे। इसका लक्ष्य रखा गया 5.6, लेकिन बच्चे 2.8 तक ही ये पहुंच पाई, यानी कि ये असफल योजना मानी जाती है, भारतीय इतिहास की सबसे विफल योजना काउंट इसे करते हैं। 1964 में इस पंचवर्षीय योजना के दौरान बोकारो लोह इस्पात कारखाना खोला गया। बोकारो कहां है बेटा? झारखंड के अंदर है। किसके सहयोग से? रूस के सहयोग से इसकी स्थापना हुई। बोकारो आयरन स्टील प्लांट बनाया गया। इसी पंचवर्षीय योजना में 1 जुलाई 1964 में आईडीबीआई, आईडीबीआई होता है Industrial Development Bank of India, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक खोला गया, जिसे आईडीबीआई कहते हैं। तो Industrial Development Bank of India, भारतीय औद्योगिक विकास बैंक की स्थापना 1964 में इसी पंचवर्षीय योजना में हुई थी। सर जी मॉडल क्या होता है? बेटा आपका पड़ोसी कोई एग्जाम में नंबर ले आया, ठीक है ना, तो आपने अपने पड़ोसी से पूछा भैया कहां से पढ़ाई करी, उसने बताया आरडब्ल्यूए से, तो आपने अपने पड़ोसी का मॉडल फॉलो करते हुए आरडब्ल्यूए को ज्वाइन किया, तो उसने आपने अपने पड़ोसी का मॉडल, मॉडल का मतलब योजना का जो मॉडल है, किस क्षेत्र में विकास होगा, तो कोई ना कोई आदमी तो तैयार करेगा ना, वही मॉडल है बेटा, ठीक है ना, मॉडल पेपर मत समझ लेना।
14 जनवरी 1965 में एफसीआई की स्थापना हुई, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय खाद्य निगम। बेटा एफसीआई के बड़े बड़े गोदाम होते हैं, बफर स्टॉक, ये एसएससी जीडी ने पिछली बार भी पूछा है। इसका काम क्या होता है? बफर स्टॉक जमा करना। एफसीआई का मुख्यालय कहां है? नई दिल्ली के अंदर मुख्यालय है एफसीआई का, ध्यान रखना है बेटा। फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया का मुख्यालय नई दिल्ली में। बफर स्टॉक यानी कि जो आवश्यक अनाज होता है ना, उसे ही बफर स्टॉक कहते हैं, जैसे कि गेहूं हो गया, चावल हो गया, इन सारी चीजों को जमा करना। बात क्लियर है? ठीक है ना बच्चे, बात समझ में आ रही है ना? आगे बात करूं, 1 जनवरी 1965 में यह क्वेश्चन जीडी ने पिछली बार भी कई बार पूछा है, कृषि कीमत आयोग की स्थापना की गई। कृषि कीमत आयोग का नाम बदल दिया गया बच्चे, इसका नया नाम रखा गया है जो अब है कृषि लागत और मूल्य आयोग, जिसे सीएसीपी भी बोल देते हैं, commission for agriculture cost and prices. ये सीएसीपी क्या करता है? एमएसपी की सिफारिश करता है। एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस, न्यूनतम समर्थन मूल्य। तो बेटा सीएसीपी का काम क्या है? एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस की अनुशंसा करना। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस याद करो, तो एमएसपी की सिफारिश कौन करता है? किसान की फसल के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य मिलता है ना, तो यही करता है बच्चे सीएसीपी। बात क्लियर है? आगे बात करूं बच्चे, एमएसपी वर्तमान में कितनी फसलों पर जा रहा है बेटा? 22 फसलों पे दिया जाता है। एमएसपी देती है सरकार 22 फसलों पर। गन्ने की फसल के लिए एफआरपी जारी किया जाता है। एफआरपी को बोलते हैं फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस, यानी कि बच्चे उचित एवं लाभकारी मूल्य कहते हैं हिंदी में। क्या बोलते हैं बेटा? उचित एवं लाभकारी मूल्य। तो गन्ने की फसल के लिए एमएसपी जारी नहीं होता, उचित एवं लाभकारी मूल्य जारी होता है। उचित एवं लाभकारी मूल्य जारी होता है गन्ने की फसल के लिए। बात ध्यान रखनी है। एमएसपी की फुल फॉर्म पूछ सकता है। एमएसपी की घोषणा कौन करता है? देखो एमएसपी की सिफारिश बेटा, एमएसपी की सिफारिश करता है CACP, commission for agriculture cost and prices. लेकिन एमएसपी की घोषणा घोषित कौन करता है? एमएसपी की घोषणा करता है भारत सरकार के अंतर्गत आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति, जिसे बोलते हैं CCEA, cabinet committee on economic affairs, जिसका अध्यक्ष होता है बेटा पीएम, जिसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। आपसे पूछे एमएसपी की घोषणा कौन करता है, तो आंसर आएगा आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति, cabinet committee on economic affairs. ध्यान रखना है।
एक कह रहे हैं सर थोड़ा जल्दी, बेटा जितनी स्पीड हो सकती है, अब मेरी तुम्हारी समझ में ही ना आए और मैं पढ़ाता जाऊं तो उसका भी कोई फायदा नहीं है, ठीक है ना। योजना की असफलता के कारण क्या रहे हैं? तो बेटा ये योजना तीसरी वाली फेल हो गई। कारण क्या है? उन्नीस सौ बासठ में चाइना से युद्ध हो गया, उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान से युद्ध हो गया, उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में अकाल पड़ गया, तो देश की स्थिति खराब हो गई बच्चे, देश की स्थिति खराब हो गई प्यारे बच्चे, और इस स्थिति की खराबी के कारण ही ये योजना क्या हो गई, फेल हो गई, ठीक है ना भाई। अब अगर मैं बात करूं बच्चे यहां आपसे आगे, तो योजना अवकाश, प्लान हॉलीडे जिसे कहते हैं। जब सरकार की स्थिति खराब होगी, सरकार बोली कि एक एक साल की योजना लेके आएंगे, अब पांच साल की योजना नहीं लेके आ रहे हैं हम, ठीक है ना। तो वार्षिक योजना लाई गई जिसे हम योजना अवकाश कहते हैं। एग्जाम में पूछे योजना अवकाश कब आया, तो तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद, थर्ड फाइव ईयर प्लान के बाद योजना अवकाश प्लान हॉलीडे आया। यहां साल साल भर की योजना बनाई गई और इसी योजना अवकाश के समय उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में ऑफिशियल तरीके से हरित क्रांति स्टार्ट हुई। हरित क्रांति के भारत में जनक एम एस स्वामीनाथन है, विश्व में जनक नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है, आप सभी जानते हैं। और हरित क्रांति से सबसे ज्यादा फायदा गेहूं और चावल को हुआ, सबसे ज्यादा नुकसान दालों को हुआ, दाल की उत्पादन में कमी आई, ठीक है ना भाई। तो हरित क्रांति बच्चे खाद्यान्न उत्पादन से जुड़ी हुई है। चौथी पंचवर्षीय योजना का मॉडल बेटा कब से कब तक चली थी? जब तीन साल की योजनाएं, वो वार्षिक योजनाएं खत्म हो गई, तो उन्नीस सौ उनहत्तर से लेकर चौहत्तर तक डी आर गॉडगिल मॉडल से, ये डी आर गॉडगिल होगा बेटा, डी आर गॉडगिल मॉडल पर आधारित थी। इसका उद्देश्य स्थिरता के साथ विकास और आत्मनिर्भरता। यहां 1969 में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है, पीएम थी इंदिरा गांधी इस समय। उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध हो गया, 1969 में इसरो की स्थापना हुई और बच्चे 1970 में श्वेत क्रांति प्रारंभ की गई। श्वेत क्रांति दूध के उत्पादन से जुड़ी हुई थी और इसके जनक नॉर्मन बोरलॉग को कहा जाता है। और श्वेत क्रांति का प्रचलन जो किया गया वो किसके द्वारा किया गया बच्चे? एनडीडीबी के द्वारा। NDDB national dairy development board, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड बोलते हैं बच्चे से, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड कहा जाता है, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। और इसकी स्थापना हुई थी बच्चे राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड की 1965 में। कब हुई थी बच्चे? 1965 में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड को स्थापित किया गया। यह बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है ना भाई। आगे बात करूं बच्चे, आगे ये कह रहे हैं एमआरटीपी एक्ट लाया गया, monopolies and restrictive trade practice act कहते हैं बेटा, हिंदी में कहते हैं एकाधिकार एवं प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम। तो व्यापार यानी कि एकाधिकार ना हो किसी का, व्यापार पर एकाधिकार ना हो, इसलिए एमआरटीपी कानून आया। एमआरटीपी कानून कब आया था? 1969 में। इसे खत्म कर दिया गया 2002 में और इसके स्थान पर आया था कंपटीशन एक्ट, प्रतिस्पर्धा अधिनियम। तो अब बेटा एमआरटीपी नहीं है, एमआरटीपी कब आया पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है ना। तो MRTP monopolies and restrictive, monopolistic and restrictive ट्रेड प्रैक्टिस एक्ट बच्चे 1969 की जगह 2002 में अब कौन काम कर रहा है? प्रतिस्पर्धा अधिनियम, कंपटीशन एक्ट। वर्गीज कुरियन श्वेत क्रांति के जनक हैं, श्वेत क्रांति के पापा हैं। आगे बात करूं पांचवी पंचवर्षीय योजना बच्चे, पांचवी, चौथी खत्म हो गई, पांचवी आई। पांचवी पंचवर्षीय योजना 1974 से लेके 78 तक, बेटा चलनी तो ये पांच साल थी 79 तक, लेकिन बच्चे मोरारजी देसाई की सरकार बन गई थी 1978 में, और मोरारजी देसाई ने मोरारजी देसाई ने पांचवी पंचवर्षीय योजना को एक साल पहले ही खत्म कर दिया 1978 में, ठीक है ना भाई। और इंदिरा गांधी हार गई थी उस समय इलेक्शन। तो मैं बात करूं, यह योजना 1978 में जनता पार्टी की सरकार, पहली गैर कांग्रेसी सरकार थी, जनता पार्टी की सरकार बनी, पीएम बने मोरारजी देसाई। तो ये केवल एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सी पंचवर्षीय योजना केवल चार वर्ष चली, पांचवी पंचवर्षीय योजना। इसका मॉडल डीपी धर द्वारा तैयार किया गया। गरीबी उन्मूलन किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था बेटा? वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है। पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन, ठीक है ना भाई। कौन कौन से इंपॉर्टेंट काम हुए पांचवी पंचवर्षीय योजना में? तो इंदिरा गांधी द्वारा 1975 में 20 सूत्री कार्यक्रम यानी कि 20 पॉइंट प्रोग्राम स्टार्ट किया गया, 20 पॉइंट प्रोग्राम, ठीक है ना भाई। चलो भाई बहुत अच्छे। ये कह रहे हैं वर्गीज कुरियन कौन है बेटा? वर्गीज कुरियन एक मतलब आपके वैज्ञानिक थे वर्गीज कुरियन, जो एनडीडीबी के अध्यक्ष रहे हैं, श्वेत क्रांति के जनक माने जाते हैं वर्गीज कुरियन। एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज समझते चलिएगा साथ साथ। तो बात समझ में आ रहा है ना बच्चे? 20 सूत्री कार्यक्रम 20 पॉइंट प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ? 1975 में। 2 अक्टूबर 1975 में आरआरबी रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई गांधी जी के बर्थडे पर। पहला बैंक था प्राथमा बैंक, जो कि यूपी के मुरादाबाद में खुला, याद होगा आपको, ठीक है ना। और ये किस समिति की? नरसिम्हम समिति की सिफारिश पर रीजनल रूरल बैंक को स्थापित किया गया। सिक्किम और गोवा में एक भी क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक नहीं है, वर्तमान में 43 क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कार्यरत हैं। आगे कह रहे हैं 1974 में, 1974 में मिनिमम नीड प्रोग्राम, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम प्रारंभ किया गया और गरीबी हटाओ का नारा भी बेटा इसी पंचवर्षीय योजना के अंदर दिया गया। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया? तो प्यारे बच्चे आंसर क्या होगा? यानी कि बच्चे गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना का है? पांचवी पंचवर्षीय योजना का, ठीक है ना भाई। चलो आगे बात करूं बच्चे, यहां पर आपातकाल लगाया गया आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर। कब? 25 जून 1975 में आपातकाल, आंतरिक गड़बड़ी, इंटरनल डिस्टरबेंस, जिसे आगे बदल दिया गया था, ठीक है ना भाई, आगे बदल दिया गया था, जिसे फिर सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया। आपको पता है आपातकाल तीन तरीके का होता है। आपातकाल लगाया गया 25 जून 1975 में, पीएम थी इंदिरा गांधी। आपातकाल के समय राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद। एग्जाम में पूछे जाने वाला प्रश्न है। समाप्त कब हुआ आपातकाल? 21 मार्च 1977 में, कुल 21 महीने के लिए आपातकाल लगा था। तो आपसे पूछते हैं आपातकाल के समय आंतरिक गड़बड़ी के जब आपातकाल था, रोलिंग प्लान बेटा समझाऊंगा, थोड़ा शांति तो रखो बेटा, अब आएगा रोलिंग प्लान इसके बाद में। जब जनता पार्टी ने 1978 में पांचवी पंचवर्षीय योजना को खत्म कर दिया और अपनी नई पंचवर्षीय योजना लेके आए, तो उस जो पंचवर्षीय योजना है ना उसका नाम दिया उन्होंने रोलिंग प्लान। रोलिंग प्लान को बोलते हैं अनवरत योजना। तो यहां समझना है अनवरत योजना जिसे रोलिंग प्लान कहा जाता है। तो बच्चे अनवरत योजना लाई तो पांच साल के लिए गई थी, लेकिन बेटा 1980 में दोबारा से मोरारजी देसाई की सरकार गिर जाती है और फिर से पीएम बनती है इंदिरा गांधी। तो मामला क्या हुआ, यानी कि जो ये अनवरत योजना है ये कॉन्सेप्ट किसका था? मोरारजी देसाई का। इन्होंने कहा कि भैया हम ना योजना लागू करेंगे फिर चेक करेंगे, योजना लागू करेंगे फिर चेक करेंगे, इस तरीके से पंचवर्षीय योजना स्टार्ट करनी थी जिसे अनवरत योजना। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है अनवरत योजना का कार्यकाल कब से कब तक है? 1978 से 80 तक। 1980 में इंदिरा गांधी की सरकार बनी और उन्होंने अनवरत योजना को समाप्त कर दिया और फिर से छठी पंचवर्षीय योजना लागू की। बात क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया। चलो भाई बेटा ऐसा कुछ नहीं है कि बाद में हार्ड होगा, ठीक है ना। हाँ इतना जरूर है कि स्टार्टिंग वालों को नॉर्मलाइजेशन में थोड़ा फायदा पहुंचता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि लास्ट में पेपर हार्ड होगा, थोड़ा बहुत बदलाव आते हैं। तो आप थोड़ा बहुत जो एनालिसिस है उसे देखते रहिएगा, बिल्कुल परेशान मत होइएगा। जो टॉपिक हम बता रहे हैं कि यहां से ज्यादा प्रश्न बन रहे हैं तो बेटा उन टॉपिक्स को थोड़ा टारगेट करके उन्हें रिवाइज कीजिएगा और पूरी मतलब कोशिश की जाएगी आपके लिए, ठीक है ना भाई। अब अगर मैं बात करूं यहां से इस, इस अनवरत योजना का मॉडल किसने दिया था? गुन्नार मिर्डल ने, ठीक है ना भाई, गुन्नार मिर्डल द्वारा, गुन्नार मिर्डल द्वारा दिया गया था। गुन्नार मिर्डल नाम है इनका। गुन्नार मिर्डल ने अपनी किताब द एशियन ड्रामा में अनवरत योजना के बारे में बताया, ठीक है ना। अनवरत योजना पांचवी पंचवर्षीय योजना के बाद आई थी, बात क्लियर है ना। चलो बहुत बढ़िया, आगे बात करूं बच्चे, पांचवी पंचवर्षीय योजना खत्म हो गई, उसके बाद रोलिंग प्लान मोरारजी देसाई का खत्म हो गया, 1980 में दोबारा से इंदिरा गांधी पीएम बन गई। अब आई बेटा छठी पंचवर्षीय योजना जो 1980 से लेकर 85 तक चली। इसका उद्देश्य था आर्थिक विकास और गरीबी उन्मूलन। कौन कौन से काम हुए? तो बच्चे 15 अप्रैल 1980 में छह सरकारी बैंक बना दिए गए फिर से, इंदिरा गांधी पीएम थी तो छह बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1980 में। 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1969 में। याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 12 जुलाई 1982 में नाबार्ड खोला गया।
नाबार्ड शिवरामन समिति की सिफारिश पर, शिवरामन, तो नाबार्ड की फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। नाबार्ड की फुल फॉर्म होती है National Bank for Agriculture and Rural Development, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाम है नाबार्ड का पूरा, ठीक है ना भाई। अगर मैं बात करूं 1982 में एग्जिम बैंक खोला गया, एग्जिम को इंपोर्ट एक्सपोर्ट बैंक भी कहते हैं। नाबार्ड का हेडक्वार्टर भी मुंबई में है और बच्चे एग्जिम बैंक का भी हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है, दोनों का मुख्यालय मुंबई में है, ठीक है ना भाई। अगर मैं बात करूं प्यारे बच्चे आगे इससे सातवीं पंचवर्षीय योजना आती है जिसका कार्यकाल 1985 से लेके 90 तक। यहां देखो ये 1980 से 85 तक है छठी पंचवर्षीय योजना, सातवीं पंचवर्षीय योजना 85 से 90 तक है। उद्देश्य था रोजगार एवं मतलब रोजगार, शिक्षा और स्वास्थ्य का मतलब डेवलपमेंट करना। यहां एक नारा दिया गया था रोजी रोटी और उत्पादकता नारा सातवीं पंचवर्षीय योजना में, ठीक है ना भाई। यहां 1986 में स्पीड पोस्ट शुरुआत की गई, स्पीड पोस्ट की स्थापना की गई। यहां 1987 में ट्राइफेड की स्थापना हुई, नाफेड 1958 में और ट्राइफेड आया था 1987 में। ट्राइफेड की फुल फॉर्म होती है the tribal the tribal cooperative marketing development federation of India, भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन परिसंघ। ट्राइफेड के बारे में कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो ट्राइफेड की फुल फॉर्म भी पूछ लेता है, तो the tribal cooperative marketing development federation of India. और मैं बात करूं बच्चे भारतीय जनजातीय सहकारी विपणन परिसंघ, तो जो जनजाति अपने उत्पाद बनाती हैं, जो जनजाति अपने उत्पाद बनाती हैं उन उत्पादों को प्रमोट करना ट्राइफेड का काम होता है। जैसे कि जनजाति जंगलों में रहती हैं, बहुत सारी ट्राइब्स, ठीक है ना भाई। मैं बात करूं कार्य क्या है बच्चे, कार्य है जनजातीय उत्पादों को बढ़ावा देना। सेबी की स्थापना हुई, SEBI securities and exchange securities and exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, 12 अप्रैल 1988 में सेबी का कानून आया था 1992 में, सेबी एक्ट, जिसके द्वारा सेबी को बच्चे क्या करना है, यानी कि सेबी को शक्तियां प्रदान की गई। और सेबी का काम क्या होता है, सेबी का काम होता है प्यारे बच्चे यानी कि शेयर बाजार को कंट्रोल करना। मुंबई स्टॉक एक्सचेंज 1875 में खोला गया, सबसे पुराना स्टॉक बाजार है, याद होगा, ठीक है ना। ये बच्चे बफ वफ कैसे, ठीक है ना। अरे भैया बफ वफ की क्या प्रॉब्लम नहीं है कोई बेटा, ठीक है ना, सारी चीजें ठीक चल रही हैं, पढ़ने पे ध्यान दो, आप बफ पे ज्यादा ध्यान दे रहे हो, ठीक है ना। तो ये सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में सीधे सीधे बनते हैं, तो इसलिए रिवीजन चल रहा है बेहतरीन वाला, तो चीजों को समझो। Securities and exchange board of India SEBI की स्थापना हुई। इंदिरा आवास योजना आई, जैसे कि प्रधानमंत्री आवास योजना इसी तरीके से उन्नीस सौ पिचासी में, जवाहर रोजगार योजना 1989 में, और यहीं पर नेहरू रोजगार योजना भी आई थी 1989 में। तो ये बात आपको थोड़ी सी ध्यान रखनी है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। आगे बात करूं बच्चे, आगे योजना अवकाश। जब बच्चे आपकी सातवीं पंचवर्षीय योजना चल रही थी उस समय प्रधानमंत्री थे आपके कौन? इंदिरा गांधी के बेटे राजीव गांधी। उस समय देश के हालात खराब हो गए, हमारे पास विदेशी मुद्रा भंडार नहीं बचा था, फॉरेक्स रिजर्व जिसे बोलते हैं, विदेशी मुद्रा, वो कम हो गई, केवल इतना पैसा बचा कि पंद्रह दिन का व्यापार हो सकता है। हम आईएमएफ के पास गए, आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, वहां हमने जाके कहा भैया हमें लोन दे दो। उन्होंने कहा दे तो देंगे, लेकिन आपको अपनी अर्थव्यवस्था में कुछ बदलाव करने पड़ेंगे। तो योजना अवकाश फिर से लागू हो गया बच्चे यहां 1990 से लेकर बयानवे तक। इस समय प्रधानमंत्री थे नरसिम्हा राव, इस समय वित्त मंत्री थे फाइनेंस मिनिस्टर मनमोहन सिंह। नई आर्थिक नीति लाई गई आईएमएफ के कहने से उन्नीस सौ इक्यानवे में, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी अप्लाई की गई। एग्जाम में पूछता है नई आर्थिक नीति कब आई थी, तो आंसर क्या आएगा बच्चे? उन्नीस सौ इक्यानवे, 1981 में, ठीक है ना भाई। यहां तीन बड़े बदलाव किए गए जिसे हम एलपीजी बदलाव के नाम से जानते हैं, एलपीजी रिफॉर्म्स के नाम से जानते हैं। एल फोर होता है लिबरलाइजेशन, बी फोर, पी फोर होता है प्राइवेटाइजेशन और जी फोर होता है ग्लोबलाइजेशन। उदारीकरण का मतलब है अपनी अर्थव्यवस्था में जो नियम कायदे कानून लगाए गए ना उन्हें सरल बना देना, उदार कर देना, लाइसेंस प्रणाली को समाप्त कर देना। प्राइवेटाइजेशन का मतलब है चीजों को निजी हाथों में प्राइवेट कर देना कंपनियों को बेटा। ग्लोबलाइजेशन का मतलब है अपने देश के दरवाजे खोल देना दूसरे देशों के लिए, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो सके, दूसरे देश की कंपनी भारत आ सके, इसे कहा जाता है वैश्वीकरण। इसे हम भूमंडलीकरण भी कहते हैं। तो बेटा एलपीजी बदलाव कब किए गए? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है ना भाई। लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, नई नीति अपनाई गई। यहीं पर नई औद्योगिक नीति भी अपनाई गई बेटा उन्नीस सौ इक्यानवे में, 1991 में। और भारत में उदारीकरण का जनक किसे कहा जाता है? फाइनेंस मिनिस्टर मनमोहन सिंह को। तो बच्चे ध्यान रखना है, pioneer of liberalisation of Indian economy, तो भैया कौन है? मनमोहन सिंह है। भारतीय अर्थव्यवस्था के उदारीकरण का जनक किसे कहते हैं? मनमोहन सिंह को कहते हैं। नई आर्थिक नीति कब आई? उन्नीस सौ इक्यानवे में। नई औद्योगिक नीति कब आई? उन्नीस सौ इक्यानवे में, ये भी उन्नीस सौ इक्यानवे में। पहली औद्योगिक नीति कब आई थी बच्चे? तो ये आई थी 1948 में। पहली इंडस्ट्रियल पॉलिसी, औद्योगिक नीति। दूसरी औद्योगिक नीति आई थी उन्नीस सौ छप्पन में, 1956 में, ठीक है ना भाई। तो ये चीज ध्यान रखनी है।
आगे बात करूं यहां बच्चे आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बयानवे से सतानवे तक, ये जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर आधारित थी। जॉन डब्ल्यू मिडल मिलर मॉडल का प्रभाव किस पर था आठवीं पंचवर्षीय योजना में? मानव संसाधनों का विकास करना, ह्यूमन रिसोर्सेज का डेवलपमेंट करना। यहां पर एमडीएम, एमडीएम प्रोग्राम स्टार्ट किया गया, मिड डे मील प्रोग्राम, दोपहर को जो बेटा भोजन मिलता है, मध्यान्ह भोजन कार्यक्रम जिसे बोलते हैं, ये स्टार्ट किया गया। उन्नीस सौ तिरानवे में यही पीएम रोजगार योजना लाई गई और एक जनवरी उन्नीस सौ पचपन में भारत डब्ल्यूटीओ का सदस्य बना और बीस मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय महिला कोष, नेशनल महिला यानी कि वुमेन्स फंड जिसे कहते हैं, इसकी स्थापना की गई, जो महिलाओं को वित्त देता है, वित्त, ठीक है ना भाई। तो बात समझ में आ रहा है। बीस मार्च उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रीय महिला कोष को स्थापित किया गया। आगे बात करूं, नौवीं पंचवर्षीय योजना आती है उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर दो हज़ार दो तक। न्यायपूर्ण वितरण, ये ज्यादा नहीं पूछा जाता है तो ध्यान नहीं देना है। यहां पर किसान क्रेडिट कार्ड योजना प्रारंभ की गई, केसीसी उन्नीस सौ अट्ठानवे में। किसानों को लोन मिलता है ना बेटा, ठीक है ना भाई। थोड़ा सा और बचा है मात्र, ये मान लो कि पांच सात मिनट में काम खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल का युद्ध हो गया। ऑपरेशन विजय किससे संबंधित है? कारगिल युद्ध से जुड़ा हुआ है, ये बात ध्यान रखना है। और आप मुझे बताओगे विजय दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी से कमेंट करो सभी बच्चे। और एक नवंबर दो हज़ार में सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई, सर्व शिक्षा अभियान। और बच्चे उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार के बीच में ही स्वर्ण जयंती रोजगार योजना प्रारंभ की गई। तो ये योजनाएं भी पूछ लेता है, बात समझ में आ रहा है। तो ये सीधी सीधी सी ध्यान रखनी है, पूछेगा किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम कब आई, तो आपका आंसर आएगा उन्नीस सौ अट्ठानवे में। ऑपरेशन विजय 24 जुलाई, बहुत अच्छे, 26 जुलाई बता रहे हैं कुछ बच्चे, 26 जुलाई करेक्ट आंसर होगा। यानी कि विजय दिवस कब मनाते हैं? 26 जुलाई को सेलिब्रेट करते हैं। बहुत बढ़िया आ रहा है आंसर सभी का। चलो आगे बात करें बच्चे, अगले आगे दसवीं पंचवर्षीय योजना दो हज़ार दो से लेके दो हज़ार सात तक आपकी चली थी दसवीं पंचवर्षीय योजना, टेंथ फाइव ईयर प्लान। इसका उद्देश्य सामाजिक न्याय और समानता के साथ आर्थिक विकास करना था। यहां पर बच्चे नरेगा एक्ट आया था, नरेगा कानून दो हज़ार पांच संसद से फरवरी दो हज़ार छह में पास किया गया, ठीक है ना भाई। इसका फुल फॉर्म होता है national rural employment guarantee act. जो सौ दिन गांव में काम मिलता है ना बेटा, वही नरेगा था पहले। पीएम मनमोहन सिंह द्वारा इसे आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से लागू किया गया था। मनमोहन सिंह जी ने लागू किया था नरेगा एक्ट को। नरेगा का नाम बदला गया है बेटा, दो अक्टूबर दो हज़ार नौ में इसका नाम परिवर्तन किया गया और इसका एमजी नरेगा, मनरेगा कर दिया गया, महात्मा गांधी ऐड कर दिया, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act कर दिया गया।
ठीक है ना भाई, तो ध्यान रखना है, यानी कि इसका नाम कब बदला गया, 2 अक्टूबर 2009 में। 2005 का कानून है, संसद से फरवरी 2006 में पास हुआ है। ये 100 दिन काम की गारंटी देता है मनरेगा नरेगा, ठीक है ना भाई। आगे बात करूं तो ये लास्ट है आपका, यहां से सिर्फ उद्देश्य पूछे जाते हैं। उद्देश्य 11वीं और 12वीं पंचवर्षीय योजना के उद्देश्य क्या रहे हैं। तो 11वीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 तक चली है। तीव्र और अधिक समावेशी विकास, faster and more inclusive growth, इसका क्या रहा है बच्चे, उद्देश्य रहा है। और ये बहुत पूछता है, एक बार तो एसएससी जीडी 2021 में प्रश्न बना है, 12वीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था। 12वीं पंचवर्षीय योजना अंतिम पंचवर्षीय योजना है 2012 से लेकर 17 तक। तीव्र अधिक समावेशी एवं धारणीय विकास, faster more inclusive and sustainable development, इसका उद्देश्य था। तो एक बार ये सारी पंचवर्षीय योजना जो मैंने आपको कराई है, मेरे साथ आपने रिवाइज कर ली है। एफसीआई कब बना, एफसीआई का काम क्या है, एलआईसी बना था बेटा 1956 में, एलआईसी का मुख्यालय कहां है, ये सारी चीजें, life insurance corporation, IRDA IRDA insurance regulatory and development authority जो बीमा क्षेत्र को कंट्रोल करता है, 1999 में बना। तो ये सारी चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कब स्थापित हुए, 2 अक्टूबर 1975 में। नाबार्ड कब आया, 12 जुलाई 1982 में। सेबी की स्थापना कब हुई, तो बच्चे 12 अप्रैल 1988 में, ठीक है ना भाई। तो ये सारी चीजें इतनी इंपॉर्टेंट हैं बेटा, बहुत ज्यादा एग्जाम में सीधा सीधा पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, ठीक है ना। तो जहां आपकी मैराथन क्लास की पीडीएफ डाली गई है, सर अब 23 फसल हो गई है, बेटा 23 फसल नहीं है, वो टोटल काउंट गन्ने को करके 23 भी लगा लेते हैं, लेकिन गन्ने पर एमएसपी जारी नहीं होता है। सीएसीपी का काम होता है एमएसपी की सिफारिश करना। CCEA cabinet committee on economic affairs, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति बेटा, इसका काम क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा इसका काम होता है प्यारे बच्चे आपका, ठीक है ना भाई। चलो बहुत बढ़िया। एक सेकंड बच्चे, मैंने गलती से बोल दिया, सोलह सोलह तारीख को, सोलह तारीख को मनाया जाता है, 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है, मैंने गलती से मैंने ध्यान नहीं दिया है, ठीक है ना। वो 26 जुलाई को कारगिल, एक सेकंड मैं अभी कंफर्म करके बता रहा हूं, ठीक है ना, एक सेकंड रुकिए, मेरे माइंड से निकल रहा है।
बेटा सही है, वो अलग है, 26 जुलाई ही सही है, 26 जुलाई ठीक है, कारगिल विजय दिवस 26 जुलाई ही करेक्ट है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, गजब एकदम। तो मिलेंगे कल की क्लास में, आज की क्लास यहीं तक। कल जो क्लास होगी कल शाम को 8 बजे, उस क्लास के अंदर मैं आपको जनगणना कराऊंगा, ठीक है ना, जनगणना कराऊंगा बच्चे। और जनगणना के साथ साथ जीडीपी के बारे में हर दिन एक क्वेश्चन आ रहा है इन दो चैप्टर से, ठीक है ना। तो ये दो चैप्टर का रिवीजन कल हम कर रहे होंगे। देखो आने वाले बच्चों को कुछ भी फायदा मिल जाए इसलिए पूरी मेहनत आरडब्ल्यूए कर रहा है आपके साथ। और मैं कह रहा हूं कि बच्चे जीएस बहुत ज्यादा टिपिकल नहीं आ रही है, मैं कह रहा हूं 12 से 14 क्वेश्चन अगर आप करके आ रहे हो तो जीएस बहुत बढ़िया करके आ रहे हो। और जिन बच्चों की अच्छी तैयारी है मेरे प्यारे दोस्त, जिन बच्चों की अच्छी तैयारी है वो 15-16 क्वेश्चन भी करके आ रहे हैं जिनसे मेरी बातचीत हुई है, ठीक है ना। तो बिल्कुल भी परेशान मत हो और डिमोटिवेट होने की तो कतई भी आवश्यकता नहीं है। अपनी मेहनत जबरदस्त होनी चाहिए, तो फिर बेटा किस बात का डर है, सारी चीज पड़ी हुई है। जहां भी आपको गाइड करने की जरूरत पड़ेगी आरडब्ल्यूए आपके साथ खड़ा हुआ है। झंडे गाड़ के आने, पेपर के कबूतर उड़ाने दें। तो सभी प्यारे कबूतरों को मैं कहूंगा आज की क्लास यहीं तक रहेगी। ये पीडीएफ आपको जहां गागर में सागर की पीडीएफ है उसके नीचे ही मिल जाएगी, पंचवर्षीय योजनाओं के नाम से। इसे एक बार रिवाइज कर लेना 5-10 मिनट में, ठीक है ना, पूरी चीजें, जिससे कि आपकी सभी चीजें माइंड में सेट हो जाएं। हाँ बेटा 26 जुलाई है ही कारगिल दिवस, ठीक है ना। चलो बच्चे सभी को बहुत सारा आशीर्वाद है, अपना पेपर अच्छे से करके आओ, झंडे गाड़ के आओ और अपना एक सीट पक्की करके आओ। और बेटा वर्दी लेके आनी है, परेशान नहीं होना है, ठीक है ना, अपना बेस्ट देना है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, पूरा क्वेश्चन ध्यान से पढ़ के जब आंसर करना है, ठीक है ना भाई। और ये नहीं है कि भाई मैथ के सारे ही करके आने हैं, बार बार अंकित सर तुम्हें समझा रहे हैं कि ऐसा नहीं कि मैं ये भी कर दूंगा वो भी कर दूंगा। प्यारे बच्चे उतना करना है। तुम्हें लग रहा है मैथ का क्वेश्चन हार्ड है, मत करो, छोड़ दो। पता चला एक मैथ के क्वेश्चन के चक्कर में 3 जीएस के क्वेश्चन छुट गए। तो पहले वो क्वेश्चन छोड़ते जाओ जो नहीं हो रहा है, जो लग रहा है कि भाई टिपिकल है, नहीं होगा एक बार में, एलिमिनेट करो, छोड़ दो मामले को, खत्म करो, उन क्वेश्चन पे ध्यान दो जो कर सकते हो, ठीक है ना भाई। तो पहली बार में मार्क एंड रिव्यू में डाल दो उसे, तो बाद में देख लेंगे, समय बचेगा तो, ठीक है ना। जीएस, जीएस के 20 क्वेश्चन है तो 10 मिनट से भी कम समय में हो जाएंगे, सिर्फ पढ़ना है क्वेश्चन, आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो बेटा बाय बाय क्वेश्चन को, ठीक है ना। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, परेशान मत होइएगा, आरडब्ल्यू आपके साथ है और आप बेटा धुरंधर हो आरडब्ल्यू के। तो मेरे प्यारे कबूतरों सभी को नमस्कार, गुड नाइट, जय हिंद, लव you, take care और अपनी मेहनत बरकरार रखिएगा।